हर साल सर्दियों के मौसम में हिमाचल प्रदेश सहित मंडी जिला की नदियों और झीलों में प्रवासी पक्षियों का जमावड़ा देखने को मिलता है। लेकिन गत वर्षों के मुकाबले इस वर्ष इन प्रवासी पक्षियों की संख्या में थोड़ी कमी देखने को मिल रही है। इसका कारण माना जा रहा है मौसम में हो रहा बदलाव। सितंबर महीने के बाद प्रदेश में अब जाकर बारिश और बर्फबारी हुई है। अब तक प्रदेश में मौसम शुष्क बना हुआ था और घने कोहरे के साथ कड़ाके की सर्दी पड़ रही थी। यह प्रवासी पक्षी अपने देशों में पारा माइनस में चले जाने के चलते बड़ी संख्या में तीन से चार महीनों के लिए प्रवास पर यहाँ आते हैं, लेकिन इस बार इनकी संख्या में कमी देखने को मिली है। मुख्य अरण्यपाल वन वृत्त मंडी अजीत ठाकुर ने बताया कि हर वर्ष यह प्रवासी पक्षी दिसंबर के महीने में आते हैं और फरवरी के अंत तक वापस चले जाते हैं। इस दौरान फील्ड स्टाफ को इन पक्षियों पर निगरानी रखने के निर्देश दे दिए गए हैं ताकि इनके साथ किसी भी प्रकार की कोई छेड़छाड़ न हो सके।
मंडी ज़िले में आ, कुछ प्राकृतिक जलाशय हैं जैसे रिवालसर लेक है नलसर लेक है कमरूनाग लेक है। इसके अतिरिक्त यहाँ बड़े बड़े मैन मेड जलाशय भी हैं जैसे लारजी डैम है सुंदरनगर बैलेंसिंग रिजर्वायर है और इधर पंडोह डैम है। तो इनमें विंटर के समय में जो माइग्रेटरी बर्ड्स आते रहते हैं ये प्रतिवर्ष का सिलसिला है और साधारणतः यहाँ पे common pukard pintail northern pintails ducks cormorants यहाँ काफ़ी कुछ रेजिडेंट्स हो गए हैं। ये इन इन, इन जलाशयों में भी आते हैं और ब्यास में कई जगह अन्यत्र जगह पर भी आते हैं। तो इस दरमियान हमारी हिदायत यही रहती है कि जो हमारे स्टाफ थोड़े बेहतर तरीके से और ज़्यादा तरीके से इन एरियाज़ की मॉनिटरिंग करें ताकि ये जो इनकी देखभाल और इनकी प्रोटेक्शन हो सके। और ये सामान्यतः छोटे जलाशयों में या पौंग डैम में जो दिसंबर के महीने में आते हैं और फरवरी एंड तक जो है वो चले जाते हैं और तीन महीने में जब ऊपर ठंड होती है बहुत ज़्यादा झीलें और तालाब जम जाते हैं तो तब वे नीचे जो है अपने खान पान और ब्रीडिंग के लिए आते हैं।
फेसबुक पर Pole Star Himachal का पेज लाइक करें और यूट्यूब पर हमारा चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें।